आम आदमी के लिए राहत भरी खबर है। दरअसल घरेलू बाजारों में सभी खाद्य तेलों में जोरदार गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि विदेशी बाजारों में सभी तेल तिलहनों में गिरावट दर्ज की जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक पामोलिन के आगामी सौदों के भाव पामोलिन तेल के मौजूदा भाव से 10 से 12 रुपए किलो सस्ते बैठेंगे। पामोलिन का मौजूदा भाव कांडला बंदरगाह पर एक सौ चौदह रुपये पचास पैसे प्रति किलो बैठता है, लेकिन इसके आगे के कॉन्ट्रैक्ट की कीमत 101 से लेकर 102 रुपये प्रति किलो पर पहुँच जाएगी। ऐसे में सोयाबीन, मूंगफली, बिनोला, sarson जैसे सभी खाद्य तेलों की कीमतों पर भारी दबाव है। पामोलिन के आगे कोई भी खाद्य तेल फिलहाल टिकता दिखाई नहीं दे रहा है। इस परिस्थिति में लगभग सभी तेल तिलहने की कीमतों में गिरावट बनी हुई है। उधर आपको बता दें कि सवा महीने के बाद मंडियों में सोयाबीन, मूंगफली और बिनोला की नई फसलें आनी शुरू होंगी और भाव इस तरह जमीन पर लेटा रहा तो इसके आगे इन तेलों की खपत को लेकर चिंता बढ़ सकती है। सरकार को समय रहते ऐसे कदम उठाने होंगे ताकि घरेलू तेल उद्योग भी आगे बढ़े और स्थानीय तिलहन किसानों के हितों की रक्षा हो सके और उपभोक्ताओं को भी वाजिब दाम पर खाद्य तेल उपलब्ध हो। दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत एमआरपी को लेकर सामने आई है। थोक में कम मार्जिन पर बिक्री करने के बाद खुदरा कारोबारी लगभग पचास रुपए अधिक एमआरपी पर इसे बेचते हैं, जबकि यह एमआरपी वास्तविक लागत से 10 से 15 रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए। मिली जानकारी के मुताबिक सरकार के साथ बैठकों में तेल कीमतों की महँगाई की बात आने पर खुदरा कारोबारी पचास रुपए से अधिक एमआरपी में अमूमन 10 से 15 रुपए तक की कमी को राजी हो सकते हैं, लेकिन इससे वैश्विक खाद्य तेल कीमतों में आई गिरावट का लाभ ले पाने से उपभोक्ता वंचित रहते दिखाई दे सकते हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि आगे चलकर खाद्य तेल की कीमतों में भारी गिरावट दर्ज की जा सकती है। Bureau report, market times TV.